Hi everyone, welcome back to Chandni's DIY decor. तो अगर आपने मेरा लास्ट वीडियो देखा होगा तो आपको याद होगा कि मैंने होममेड एयर ड्राई क्ले की रेसिपी शेयर की थी और साथ ही ये भी मेंशन किया था कि आगे मैं इस क्ले से बने और भी वीडियोस लेकर आऊँगी। तो आज मैं आपके लिए homemade clay से बने इस तरह के बैंगल का ट्यूटोरियल लेकर आई हूँ। इसे मैंने रोज़ डिज़ाइन में बनाया है और इसे oxidised jewellery का लुक दिया है। मैंने चैनल पे पहले भी बहुत सारे एयर ड्राई क्ले से बने oxidised jewellery आइडिया शेयर किए हैं और साथ ही प्लास्टिक बॉटल और सिल्क थ्रेड से बने भी बहुत सारे ज्वेलरी आइडिया शेयर किए हैं। तो अगर आप भी हैंडमेड ज्वेलरी में इंटरेस्टेड हैं तो एक बार वीडियो ज़रूर चेकआउट करें। मैं सारे लिंक डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगी। तो बस चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं।
तो इसे बनाने के लिए हमें लेना है homemade clay, जिसकी रेसिपी मैंने लास्ट वीडियो में शेयर की थी। और इस तरीके से इसके हमें छोटे छोटे रोजेस बना लेने हैं। एक बैंगल के लिए आपको 15 टू 20 रोजेस बनाने होंगे और इसे फिर 18 टू 24 आवर्स के लिए ड्राई होने के लिए छोड़ दें। तो यहाँ पे मैंने कुछ रोजेस पहले से ही बना के और ड्राई करके रखे हुए हैं। और अब हमें लेनी है मेटल की या फिर कांच की पुरानी बैंगल और इसे ग्लू की हेल्प से आपस में इस तरह से चिपका लें।
अब हम क्ले लेंगे, उसे रोल करेंगे और उसे इस तरह से बैंगल के ऊपर अप्लाई कर लेना है। इवनली अच्छे से सेट कर ले। और नेक्स्ट स्टेप में जो हमने रोजेस बनाकर रखे हुए थे उन्हें क्ले के ऊपर इस तरह से हमें प्रेस करके सेट करना है।
तो अब इसे ड्राई होने के लिए छोड़ देंगे और आगे एज ऑलवेज मैं आपको जैसा oxidised jewellery का प्रोसीजर बताती हूँ, सेम प्रोसीजर फॉलो करना है। ब्लैक कलर लेना है और इसे अच्छे से ब्लैक कलर से पूरी तरह कलर कर लें। और जब ब्लैक कलर ड्राई हो जाए तो लेंगे सिल्वर पाउडर कलर और सिल्वर पाउडर कलर को उंगलियों पे हल्का सा लगाकर इस तरह से इसके ऊपर अप्लाई करना है। तो इस तरीके से आपका बैंगल ऑलमोस्ट रेडी है। बस इसके ऊपर के सिल्वर कलर को प्रोटेक्ट करने के लिए एक लेयर क्लियर वर्निश या फिर ट्रांसपेरेंट नेल पेंट का अप्लाई कर लें और सेम उसी तरीके से दूसरा पीस भी रेडी कर लें और बस तैयार है आपका रोज़ ऑक्सीडाइज्ड बैंगल। तो जैसा कि आपने देखा, इसे बनाना बहुत ही आसान है, तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें और अगर आप बनाकर सोशल मीडिया पे शेयर करते हैं तो मुझे टैग करना ना भूलें। तो इस तरीके से आप homemade clay से भी ज्वेलरी और साथ ही और भी क्ले रिलेटेड क्राफ्ट बना सकते हैं।
So that's all for today's video. I hope आपको पसंद आया होगा। अपना फीडबैक मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें और आप फ्यूचर में किस तरह का वीडियोस देखना चाहते हैं वो भी कमेंट करके बताएं। और अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो उस रेड सब्सक्राइब बटन को ज़रूर दबा लें ऐसे और भी इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के लिए। तो बस आज के लिए इतना ही, मिलेंगे जल्द ही एक नए DIY idea के साथ। Thank you for watching today's video.